विल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिंडी मसाला की रेसिपी ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्ट्री होती है तो आप एक बार जरूर ट्रै करें तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं मसाला बिंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ साथ सुखा लिया है और इस तरीके से लंबे लंबे पीसिज में कट कर दिया है एक कटोडी में मैंने यहाँ पे दही लिया है एक मीडियम साइज का टमाटर लिया है जिसको बारिक चॉप किया है और एक मीडियम साइज की प्यास लिया है जिसको बारिक चॉप किया है तो स इन सबी चीजों की हम यहाँ पर भिंडियों पर अच्छी तरीके से coating कर लेंगे ताकि यह मसाले और जो यह बेसन है यह भिंडि पर अच्छी तरीके से कोट हो जाए तो यह अच्छे से कोट हो गया है अब हम एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा तेल तो तेल जैसे ही गरम हो जाएगा हम उसमें यह भिंडी डाल देंगे और भिंडी डाल लेंके बाद हमें इन भिंडियों को अच्छी तरीके से इसमें भूनना हैं मतलब हमें इसको तब तक भूना है जब तक भिंडी अच्छी तरीके से न पक जाएं तो हमने गैस का फ्लेम यहां पर एकदम हाई रखा है और हम भिंडी को अच्छी तरीके से सिख जाएं तो हमें भिंडियों को यहां पर काफी जादा कृस्पी करके से कलिया है ये देखिए आप आपको अच्छे से चटक गया है इसके बाद हम डालेंगे इसमें बारी कटी हुई प्याज प्याज डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे और थोड़ी देर के लिए हम प्याज को यहाँ पर पकने देंगे हमें प्याज को यहाँ पर अच्छी तरीके से पका लेना है बहुत ज तो जब तक हमारे टेमाटर पक रहे हैं, हम इसको अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे, तो हमारे जो टमाटर है वो काफी अच्छी तरीके से पक चुके हैं जो मसाला है ये भी काफी अच्छी से बोन चुका है अब हम इसमें डालेंगे दही डालकर हम इसको continue चलाते देंगे ताकि दही इसमें फटे नहीं दही डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे. तो continue चलाते वहें हम इसको पकाएंगे. तो ये देखिए हमारा जो ग्रेवी है वो एकदम तयार है. दही भी अच्छी तरीके से पक चुका है. अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेति. कस्तूरी मेती डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से चला देंगे अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर एक कप पानी हमने इसमें पानी डाल दिया है पानी डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे और वेट करेंगे उबाल आने का तो यहाँ पर देखे ग्रेवी में अच्छी तरीके से उबाल आ गया है अब हम इसमें जो हमने भिंडियों को रोस्ट करके रखा था इस टाइम पर हम भिंडियों को मसाले में एड़ कर देंगे और एड़ करने के बाद भिंडियों को इस मसाले में अच्छे से मिला देंगे का flame off कर दिया है और हमारी मसाला बिंडी एकदम ready है तो चलिए अब हम इसे serve कर लेते हैं ये बिंडी खाने में बहुत जादा tasty होती है आप इसे एक बाद जरूर ट्राइ करें और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें share करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले